आपके अपने YouTube channel में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज के video में हम बात करने वाले हैं Victoria College Admission Process 2022 के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आज के video में हम बात करेंगे कि विक्टोरिया कॉलेज 2022 का एडमिशन शेड्यूल क्या होने वाला है, कौन से डेट में एडमिशन होगा, क्या लास्ट डेट है, क्या Subject combination होने वाला है, क्या Selection Criteria है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या Fees Structure होने वाला है, कितना नंबर ऑफ सीट है हर सब्जेक्ट के लिए, कौन-कौन सा इंपॉर्टेंट डेट है जो आपको फॉलो करना है, कितना यहाँ पे Fees Structure होने वाला है, क्या टाइमिंग है, कौन-कौन सा स्ट्रीम आपको मिलेगा और हर स्ट्रीम में जो है आपको जनरल के लिए, ओबीसी के लिए कितना सारा सीट मिलेगा। आज के video में दोस्तों तमाम जानकारी आपको डिटेल में मिलेगा। तो दोस्तों video को पूरा देखें और अगर आप चैनल में नए हैं तो ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव और इंटरेस्टिंग वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि फ्यूचर में आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचे। तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता होगा कि विक्टोरिया कॉलेज भी जो है वो एक गर्ल्स कॉलेज है, यानी यहाँ पे जो है बॉयज़ का एडमिशन का कोई भी चांस नहीं है। तो यहाँ पे जो है सिर्फ गर्ल का, गर्ल्स का ही जो है एडमिशन होगा, तो सिर्फ गर्ल्स जो है इसका एडमिशन कर सकते हैं। और अगर आपको इसमें एडमिशन लेना है तो आप जो है इसका ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर आप तमाम जानकारी ले सकते हैं। तो दोस्तों इसका वेबसाइट जो है सुरेंद्र नाथ की तरह थोड़ा सा, अ, देखने में लगता है। दोस्तों सबसे पहले हम लोग अगर टाइमिंग का बात करें तो द-, अ, दो सेक्शन में ये कॉलेज चलता है। सबसे पहले दोस्तों अगर मॉर्निंग सेक्शन का टाइमिंग का बात करें तो सुबह साढ़े छः बजे से ग्यारह पंद्रह तक होता है और अगर डे का बात करें तो साढ़े दस से लेकर पाँच बजे तक शाम में होता है। तो इसका, अ, दोस्तों इसका अगर एडमिशन डेट का बारे में हम लोग बात करें तो 18 तारीख को यानी 18 जुलाई से एडमिशन स्टार्ट है 8 बजे सुबह में, और दोस्तों यह 5 अगस्त तक चलेगा। जी हाँ दोस्तों, 5 अगस्त तक एडमिशन चलेगा। उसके बाद दोस्तों मेरिट लिस्ट का तो पब्लिकेशन नहीं दिया है, लेकिन 5 अगस्त का बाद ही जब एडमिशन क्लोज हो जाएगा तो उसके बाद ही जो है मेरिट लिस्ट फ़ौरन ही 6 से 16 के अंदर आपको मिल जाएगा और जैसा ही मेरिट लिस्ट निकलेगा एडमिशन भी शुरू हो जाएगा। तो अगर आपको एडमिशन कराना है तो वहाँ अप्लाई नाउ का ऑप्शन आता है वेबसाइट में, आप वहाँ से जाके एडमिशन करा सकते हो। तो दोस्तों अगर हम लोग सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करें कि विक्टोरिया कॉलेज का एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, तो दोस्तों बहुत ही सिंपल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है कि आपको बेस्ट ऑफ फोर में, जैसा आप बंगाली ऑनर्स, हिस्ट्री ऑनर्स कुछ भी लेना चाहते हो बी, बी ए में, तो आपको बेस्ट ऑफ फोर में 50% होना चाहिए और जो सब्जेक्ट में आप ऑनर्स ले रहे हैं उसमें 45% होना चाहिए। जी हाँ दोस्तों, कुछ सब्जेक्ट है जैसा इंग्लिश है, पॉलिटिकल साइंस वगैरह है, उसमें, अ, 50% से 50% है ओवरऑल परसेंटेज भी और सब्जेक्ट भी, लेकिन बहुत सारा सब्जेक्ट में आपको जैसे बंगाली वगैरह में, संस्कृत वगैरह में ओवरऑल 50% और आप जो सब्जेक्ट में ऑनर्स ले रहे हो वो सब्जेक्ट में आपका कितना परसेंट होना चाहिए वो भी यहाँ पे आपको स्क्रीन में नज़र आता होगा। ज़्यादातर में 55 वगैरह है तो आप देख सकते हो। तो उसके साथ साथ जो है आपको यहाँ पे नंबर ऑफ़ seats भी बगल में दिख जाएगा कि आपको बंगाली में कितना सीट है, इंग्लिश में कितना सीट है, टोटल नंबर ऑफ़ सीट जो है आपको साफ साफ दिखा दिया जाएगा। और आप सब का सब सब्जेक्ट का जो है एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख सकते हो, हर सब्जेक्ट का क्या क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। उसके बाद दोस्तों Selection Criteria के बारे में हम लोग बात करें तो आपको पता है मेरिट लिस्ट से सिलेक्शन होगा और Selection Criteria बनेगा ऐसा आपका कि आपका सबसे पहले ओवरऑल परसेंटेज देखा जाएगा, प्लस आपका बेस दो सब्जेक्ट जो था, जो आपका पॉली जैसे आपको हिस्ट्री लेना है तो हिस्ट्री में आपका टोटल परसेंटेज साथ में आपका हिस्ट्री में कितना मार्क्स आया वो भी जो है ऐड होगा टू से मल्टीप्लाई होकर, और उसके बाद जो है आपका Selection Criteria बनेगा, यानी आप उसको जो है ले सकते हो। तो आपका बेस्ट ओवरऑल परसेंटेज और जो सब्जेक्ट में आप ले रहे हो ऑनर्स वो दोनों मिलाकर आपका जितना नंबर आएगा उस हिसाब से आपका मेरिट लिस्ट में नाम आएगा। तो जो लोग जो है एडमिशन लेना चाहते हैं मेरिट लिस्ट में जिसका जितना ऊपर नाम आएगा उसका पहले चांस बनेगा, उसको पहला मेरिट लिस्ट में सेकंड मेरिट लिस्ट में जल्दी जल्दी नाम आएगा। और जिन लोग का नहीं है नाम नीचे आया है उन लोग को फिर अपना मेरिट लिस्ट का वेट करना पड़ेगा। और दोस्तों यहाँ पे आपको जब ऑनर्स का सब्जेक्ट नज़र आता होगा तो आपको कुछ कुछ बगल में आपको सिर्फ मॉर्निंग का ऑप्शन नज़र आता होगा। जैसा बीकॉम है दोस्तों तो यहाँ पे बीकॉम जो है सिर्फ आपको मॉर्निंग में मिलेगा, डे में बीकॉम नहीं है। उर्दू ऑनर्स भी आपको सिर्फ मॉर्निंग में मिलेगा, डे में नहीं है। समझ में आया? तो ऐसा बहुत सब्जेक्ट है आपको, जैसे जनरल स्ट्रीम भी है तो जनरल बीए जो है वो मॉर्निंग है, बीएससी भी जो है वो मॉर्निंग है, बीकॉम का जनरल भी जो है वो मॉर्निंग है। तो ऐसे करके जो है आपको यहाँ पे एडमिशन लेने से पहले देख लेना है कि आपका मॉर्निंग है या डे है। तो जैसे आपको तो हम पहले भी मेंशन कर दिया कि यहाँ पे ऑनर्स में उर्दू ऑनर्स और बीकॉम का जितना भी ऑनर्स है वो सिर्फ मॉर्निंग में, बाकी सब आपको डे में मिल जाएगा। लेकिन और जनरल में भी जो है बीए, बीएससी और बीकॉम तीनों जनरल जो है वो मॉर्निंग में, बाकी बीएससी जनरल जो है बीए और बीकॉम को छोड़ के बीएससी जनरल का वो जो प्योर और बायो है वो आपको मिल जाएगा डे में भी। और जनरल में सिर्फ आपको Selection Criteria में सिर्फ आपको ओवरऑल परसेंटेज देखा जाएगा, यानी आपका जो टोटल परसेंटेज एचएस में आया था उसी से जो है आपका एग्ज़ाम, उसी से आपका सिलेक्शन हो जाएगा, उसी नंबर से आपका क्राइटेरिया बनेगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको Subject combination भी मिल जाएगा, बहुत अच्छा बीए बीएससी के लिए सब Subject combination दिया हुआ है, कितना कितना आपको जनरल सब्जेक्ट का Subject combination मिलेगा। आप वेबसाइट से जाके चेक चेक कर सकते हो आपको जो भी सब्जेक्ट लेना है। इसके अलावा दोस्तों अगर हम लोग Fees Structure के बारे में बात करें तो बहुत अच्छा Fees Structure भी दिया हुआ है एकदम पीडीएफ के साथ। आप जो भी लेना चाहते हो, डे जो भी सब्जेक्ट लेना चाहते हो, और जैसे बीए ले रहे हैं आप, डे में लोगे या मॉर्निंग में लोगे तो बीए डे का कितना फ़ीस होने वाला है, मॉर्निंग का कितना फ़ीस होने वाला है, ये भी पूरा स्ट्रक्चर जो है पीडीएफ के साथ दिया हुआ है। आप आराम से जो भी सब्जेक्ट लेना चाहते हो उसको देखो और अपना फ़ीस समझ के उसी तरीके से आप एडमिशन करो। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नंबर ऑफ़ सीट भी जो था, टोटल नंबर ऑफ़ सीट उसका भी दिया हुआ है। ये टोटल नंबर सीट में जो है कितना जनरल का है, कितना एससी का है, कितना एसटी का है, कितना ओबीसी ए ओबीसी बी का है, कितना हैंडीकैप का है, सब का सीट भी जो है यहाँ डिवाइडर दिया हुआ है। तो आप अपना सीट देखो, आप अपना जो भी सब्जेक्ट लेना चाहते हो, जो भी इंफॉर्मेशन चाहिए पूरा आप चेक कर लो। उसके बाद जो है आपको जो भी सब्जेक्ट में एडमिशन लेना है आप ले सकते हो। आपको पहले भी मेंशन कर दिया, यहाँ पहले बता भी दिया कि कौन कौन सा सब्जेक्ट सिर्फ मॉर्निंग में है, डे में नहीं है। तो आप उस तरीके से अपना पहला चेक कर लेना, फिर एडमिशन कराना। और ये भी बता दिया कि दोनों सेक्शन में ये कॉलेज सिर्फ गर्ल्स है, बॉयज़ का लिए यहाँ एडमिशन का कोई भी चांस नहीं है। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आपको सब इन्फॉर्मेशन शेयर हो गया होगा। अगर कुछ बच गया है तो आप आप कमेंट में पूछ सकते हो। इसके अलावा अगर आप कमेंट में नहीं पूछ सकते तो आपको मेरा फेसबुक अकाउंट और इंस्टाग्राम अकाउंट दिखता होगा, तो आप मुझे वहाँ पे भी मैसेज कर सकते हो, कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कॉलेज से रिलेटेड। तो दोस्तों उम्मीद करते हैं कि आज का वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करो और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन ज़रूर ऑन कर लेना, ताकि बाकी भी जब कॉलेज का ऐसे ही वीडियोज़ आएगा तो आप तक वो वीडियो सबसे पहले पहुंचेगा। तो दोस्तों मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।